अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो आप सब? आप सबका स्वागत करता हूँ अपनी न्यू वीडियो के अंदर। लास्ट टाइम मैंने एक वीडियो डाली थी जिसके अंदर Mary blue blue cut lenses के बारे में मैंने आपको बताया था और बताया था कि नेक्स्ट टाइम मैं अगर इसकी वीडियो बनाऊंगा तो कंपेयर करके बताऊंगा कि किस ब्रांड की ये कॉपी है। तो फाइनली वो दिन आ गया है। आज मैं आपको बताता हूँ कि कौन सा है वो ब्रांड जिसकी ये कॉपी है। कॉपी मीन्स आप ये मत समझना कि कॉपी लेंस ही लेंस कॉपी है, ऐसा नहीं है। ना उसके ऊपर कोई लोगो था ना अब लोगो आ रहा है। ब्रांडेड लेंस कोई भी अगर आप लेते हो, अगर उसकी वो कॉपी मिल रही है ना, तो उसका ये मतलब नहीं है कि उसकी सारी प्रॉपर्टीज ओरिजिनलिटी वाली आपको उसके अंदर मिल रहा है, ऐसा कभी भी नहीं होता। कॉपी का मतलब होता है चाइना ने इसको बनाया है, उसकी एक हद तक कॉपी करी है, क्वालिटी बेटर कर दी है, विजिबिलिटी इसके अंदर थोड़ी सी और अच्छी कर दी है, इस चीज पे हम उसको कॉपी कहते हैं। ये उनको मैं रेकमेंड करता हूँ जिनका थोड़ा बजट कम है, जिनके पास थोड़ी सी पैसे की दिक्कत है और अच्छी चीज लेना चाहते हैं, उनके लिए तो ये बहुत बेस्ट, दी बेस्ट लेंस हो जाता है, जो मैं आपको सजेस्ट करता हूँ, चुन चुन करके लेकर के आता हूँ आपके लिए, ताकि आपको हेल्प हो सके। लेकिन अगर अल्लाह ने पैसा दिया है तो कोशिश ये किया करो कि ब्रांडेड Lenses के ऊपर फोकस करो। कोई भी ब्रांड लेंस ले लो, carl zeiss है, क्रिजाल है, नोवा है, कोडैक है, मैं हमेशा आपको उसी ब्रांड के बारे में बताता हूँ जिसके बारे में आ, मैं खुद स्टडी कर रखा होता हूँ और बना करके किसी को दिया और किसी कस्टमर की कंप्लेंट नहीं आई। इस लेंस का मैंने आपको लास्ट टाइम ही बताया था, छः सात महीने से ये लेंस मेरे पास था, बहुत सारे कस्टमरों को मैंने लगा करके दिया और सबका जब रिव्यू अच्छा रहा, जब मैंने देखा कि किसी की कंप्लेंट नहीं है, तब मैंने जा करके आपके लिए ये वीडियो बनाई, ताकि आप में से कोई ये ना बोल सके कि अब्दुल भाई आपने तो बताया, हमने ले लिया और बेकार चीज मिल गई, ऐसा नहीं है। ठीक है, तो बताते हैं उसकी किसकी है ये कॉपी और उसके बारे में हम आज इसको रिवील करते हैं। तो ये देख सकते हो, ये है जाइज, ये है मैरी ब्लू। मैरी ब्लू जाइज के एक प्रोडक्ट की कॉपी है, यानी कि एक कोटिंग की कॉपी है। जैसा कि मैं आपको कहूँ, कोई प्रोडक्ट कॉपी नहीं होता। जिस रॉ मटेरियल से ये लेंस बना हुआ है ना, इसको हम ब्लैंक कहते हैं। जब इसमें पावर नहीं होता तो ये एक तरह का ब्लैंक होता है, और इस ब्लैंक को हम जिस क्वालिटी से बनाते हैं, जिस रॉ मटेरियल से बनता है, वो अंदर बहुत डीपली बातें हैं, उसके बारे में भी कभी टाइम मिला तो इंशाल्लाह बताऊंगा। लेकिन अभी आपको समझाने के लिए मैं बताता हूँ, जिस रॉ मटेरियल से बना हुआ है ये रॉ मटेरियल अलग है और जो ये बनता है ये अलग है। जाइज जो बनाती है वो बेसिकली जर्मन का ब्रांड है, तो जर्मन ब्लैंक यूज करती है। ये चाइनीज ब्लैंक के अंदर बना हुआ है, क्लियर कट, लेकिन क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बेटर है, काफ़ी ज़्यादा फाइन है, जो मैंने कस्टमरों को लगाई है। फिर कहूँगा बजट कम है तो ही लेना, अदरवाइज ब्रांड पे ही लेना, इसका कंपैरिजन इससे हो नहीं सकता। ठीक है, तो इसको अब हम रखते हैं साइड में।
अब हम आते हैं जाइज के अंदर। जैसा कि मैंने आपको एक वीडियो में पहले भी बता रखा है कि जाइज के अंदर बेसिकली ये पाँच प्रोडक्ट आते हैं और इन पाँचों के फीचर्स आपको मिल जाएँगे। यहाँ पे देखो लिखे हुए हैं और ये रहे वो पाँचों लेंस। सबसे पहला और जो टॉप की कोटिंग है इनकी वो है blue guard plus Duravision platinum UV. ये देख सकते हो आप, blue guard plus Duravision platinum UV. फिर आता है जाइज का ड्यूराविजन ड्राइव से, फिर आ जाता है आपका जाइज का ड्यूराविजन ब्लू प्रोडक्ट, फिर आपका आएगा जाइज ड्यूराविजन प्लेटिनियम यूवी, फिर आएगा ड्यूराविजन प्लेटिनियम क्रोम यूवी। ये जो दो लेंस है ये बेसिकली एंटी रिफ्लेक्शन कोटिंग के अंदर आता है और ये तीन लेंस जो है ये कंप्यूटर वर्किंग पे भी काम कर सकते हो और आप रोजमर्रा की चीजों में भी यूज कर सकते हो। जब ये लॉन्च नहीं हुए थे तो ये एंटी रिफ्लेक्शन कोटिंग ही चलते थे। पहले कोई भी ब्लू कट Lenses जब नहीं आया करता था ना तो एंटी रिफ्लेक्शन कोटिंग का ही क्रेज ज्यादा रहा करता था। और इसकी जो ओरिजिनलिटी की पहचान है ये आप यहाँ पे एक देख रहे होगे, मैंने ब्लैक कलर से मार्क किया हुआ है, यहाँ पे एक जेड का साइन होता है कुछ इस टाइप का, मैं स्क्रीन पे डाल रहा हूँ, आप देख सकते हो। और ये है सारे फीचर्स, ठीक है। तो ये हो गया जाइज। और जो कॉपी है ना वो है इस वाले लेंस की। अगर मैं आपको दिखाऊं ना तो ये कोटिंग है, आप ये देख सकते हो, इन दोनों की कोटिंग ऑलमोस्ट सेम है। अगर मैं इन दोनों को साथ में रखूं ना, आप ये देखो कोटिंग दिख रही है आपको, इन दोनों की कोटिंग देख रहे हो, ब्लू कलर की जो कोटिंग दिख रही है आपको, ये दोनों सेम कोटिंग है, कुछ खास डिफरेंस नहीं है। ये एक बार फिर से मैं दिखा रहा हूं आपको, ये देखो, ये है नीचे वाला जो है ये जाइज है, ये है मैरी ब्लू, ठीक है। तो इनकी क्वालिटी सेम नहीं होती है, ये याद रखना। क्वालिटी सेम इसलिए नहीं होती क्योंकि चाइनीज कहाँ मुकाबला करेगा किसी जर्मन ब्रांड के ब्लैंक का। आपने जाइज का लेंस जो भी यूज करते हैं, अगर वो कोई भी कभी भी आप कोई लोकल लेंस ले रहे हो या किसी अदर ब्रांड में भी स्विच करते हो ना, तो आपको डिफरेंस दिख जाता है। ऐसे बताने में पता नहीं चलेगा ना, आपको पता चलेगा ना मैं ऐसे एक्सप्लेन कर पाऊंगा जब तक आप इसको यूज नहीं करते हो। लेकिन मैं फिर से आप यही कहूंगा कि मार्केट के अंदर ये धड़ल्ले से चीटिंग चलती है, आपने ध्यान से देख करके लेना है। जाइज के नाम पे अगर कोई आपको ये लगा करके दे दे रहा है तो ये कोशिश करना कि जाइज के ऊपर एक लोगो आता है जो जेड का साइन का आता है कुछ इस टाइप का, ये आपने देखना है, जरूरी लाजमी देखना है, बिना इसके कंसीडर मत करना। दूसरा, लेंस के रैपर्स आते हैं, कुछ इस, इस टाइप के रैपर्स आते हैं, ये जाइज के Lenses के रैपर हैं या किसी भी ब्रांड का रैपर है। अगर जैसे ये मैरी ब्लू है ना तो इसका ब्लू कलर का कोटिंग है और ये वाला इसका रैपर है, ठीक है। तो ये रैपर आएगा। मैं, मैं नहीं समझता कि कोई लोकल बंदा भी कॉपी इसमें आपको मैरी ब्लू का प्राइस लगा कर कुछ और दे दे, ये ज्यादा महंगा है नहीं, हजार बारह सौ की रेंज में इजिली ऑप्टिकल शॉपों पे मिल जाया करते हैं, ठीक है। तो ये मेरा एक था कि आपको मैं बताऊं कि मार्केट में किस तरह के डुप्लीकेट Lenses अवेलेबल हैं। जाइज जैसी कंपनी के मार्केट में Lenses अब अवेलेबल हो गए हैं। बस सबसे बड़ा जो पॉइंट है ना, जाइज देता है एक वाटरमार्क जेड का, वो अभी तक किसी ब्रांड ने कॉपी नहीं किया हुआ। बाकी फॉग मार्क की मैं बात करूं जिसके ऊपर हम फॉग करते हैं और यहाँ पे लिखा हुआ आ जाए, ये बहुत सारे लो लेंसेजों की कॉपी आ चुकी है मार्केट में और है, मिल रही हैं, ठीक है। तो उसके लिए मैं यही कहता हूँ कि अपना लेंस जब भी लो, पूरा का पूरा एसेसरीज साथ में लो, लेंस लाइक लेंस का ऐसा रैपर ले लो, जो भी ब्रांड का आप ले रहे हो वो रैपर लो, लेंस के साथ जो इसकी authenticity चीज़ें आती हैं वो सारी पूछो ऑप्टिकल वाले से और उससे मांग करके लिया करो। मेरा यही आपको कहना है। बाकी एक वीडियो बनाने का मेरा ये भी मोटिव था कि एक ऑप्टिकल वाला है बॉम्बे की तरफ से, वो बहुत ज़्यादा मुझे इंस्टा पे अनाप शनाप लिख रहा है, तो मैं उसके को कह रहा हूँ भाई ध्यान से सुन, अगर तुझे दिक्कत है मेरी किसी भी वीडियो से तो तू लोगों से चीट करना छोड़ दे। अभी तूने जिस कंपनी का लेंस जाइज का इसी ने एक कस्टमर को दिया है, मैं नाम नहीं लूंगा ऑप्टिकल का, बेकार में वो मेरे साथ कोई और क्लेम क्लेम डाले या उसका नाम बदनाम हो, फिर भी ये कह रहा हूँ बाद में उसने अपनी गलती मानी है, सुधार भी ली है। किसी को जाइज का स्मार्ट लाइफ इंडिविजुअल थ्री प्रोग्रेसिव जिसकी एमआरपी अराउंड सत्तर से अस्सी हजार रुपए के आसपास है, वो वाला लेंस इन्होंने बिल्कुल डुप्लीकेट लगा करके दे दिया, जस्ट बिकॉज कि कस्टमर को नॉलेज नहीं थी। यानी कि आप ये समझते हो सेवेंटी थ्री थाउजेंड रुपीज़ की एमआरपी है प्रोग्रेसिव की, जो कि अल्टीमेट टॉप कोटिंग आती है, जो जाइज का सबसे टॉप वाला रेटिंग वाला वो है, उन्होंने उसको वो लगा करके दे दिया। जब उस बंदे ने मुझसे कांटेक्ट किया, मेरी वीडियोस देख करके मुझसे राय ली, जब मैंने उसको बताया तो ना उस बंदे को स्मार्ट लाइफ का कुछ ऐसा ही मैंने आपने आपने देखा होगा मेरी वीडियो में, मैं बताता हूँ, स्मार्ट लाइफ की एक किट आती है ना, उसने उस बंदे को उसकी स्मार्ट लाइफ की किट दी और ना ही उसको कोई कार्ड दिया, ना ही उसको कोई रैपर दिया, चश्मा बना करके दे दिया और उससे पैसे ले लिए अच्छे खासे दस परसेंट डिस्काउंट पे दे करके। चलो डिस्काउंट देना अपना मर्जी है, डिस्काउंट दो या ना दो, लेकिन एटलीस्ट चीज़ तो कम से कम तो उसको ओरिजिनल देता भाई। और जो मुझसे बहस करने से तुझे क्या फ़ायदा है, ठीक है। तो टिल देन बस यही चीज़ थी कि आपको बताना था कि भाई मार्केट में ऐसे ऐसे कांड हो रहे हैं, तो अपना ध्यान रखो, जब चीज़ लेने जाओ ना तो ध्यान से सारी चीज़ों को लिया करो, ठीक है। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अल्लाह तबारक तआला आप सबको अपने, अपने हिफ्ज़ मान में रखे, दुनिया जहान की तमाम सारी खुशियाँ अता फरमाए। और याद से जाते जाते कहूँगा चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके जाया करो।